नमस्ते मा चुन चुन्या दप आज भेडि मद नाया टौप्यार आगा छो छो दो नेम अब द टौपिक इज इज यूश आफ प्रजेंट परफेक्त and प्रजेंट परफेक्त continuous हमें Present Perfect को प्रियोग कहां गरने हो गने चिसको बारे माँ आज छल फल को भी साय रहने छा सुरू गोरा में Present Perfect Tense बाटा Present Perfect Tense लेके देखाँ छो गने ना लेके गो छा इसको मतलब के देखाँ सब्सक्राइब कुने पिनी काम प्रियोगर ने हो पर्जेंट पर्फेक्टेंश को प्रियोगर ने हो यस्तो वाक्टे मा इस सब्सक्राइब के देखाँ यस्ते जॉस्त अल्डेडी एट एभर रिसेंटली लेटली सो फार तील नव होलम इस सब्सक्राइब के देखाँ सेंट प्रियोगर ने हो प्रियोग गरनु परदा शा For example I already eat five mangoes Exam मा यस्तो वाक्य दियेगो उन्षा भने हामिला यसमें की हरनु परदा शा Already को प्रियोग भाईक हो शा कि अल्डेडी को प्रियोग भाईक शा भने यस्तो वाक्य लेकुंटेंस मा लेकिन शा परदेंट परफेक्टेंस मा इसको अनि परदेंट परफेक्ट मा क्यें शारूंचा I have already eaten five mangoes Next He just go out इसमा हरूंचता यहां के चा जोस्त को प्रियोग चा यदि just महा लगली just about a sentance अन्व mee לו याहा हमे लेक्टे न्यक्रोर्ण परछा 成 पर्फेक्टको यहां है स्मस्तार, since oblique 4 plus time in the bracket to denote an action beginning in the first and continuing up to the present moment. इसको मतलब क्या होए बने, यदि हम्रों वाक्य मां since, वाक 4 वाला समय बने, या 4 शा तेस्पची यही समाय शाव कुने बने, time शाव बने, तरती वाला हमें क्या गरनू पर शा, present perfect को प्रिय गरनू पर शा, यसले क्या देखाऊं सा बने, to denote an action beginning in the past कुने, पर नी action क्या बने, पास्ट मां सुरू भाय को शा, तर केसे continue, up to the recent, sorry, present moment, अहले पने केसे त्युका जारी शा, यसले क्या देखाऊं सा बने, since अथुआ 4 वाला समय शा बने, हमें क्या गरनू पर शा, present perfect को प्रियो गरनू पर शा, तर हमेले क्या थाराखनू पर शा बने, या नोट देखाऊं अगला हिदम स्वजिलो शा, यू नोट थाराखन पर शा, क्या बनाचा, इप, बी, हाब, नोट भार्व, इन दा ब्रैकेट, यूज, पर्जेंट, पर्फेक्ट, इन दिस कॉंडिशन, यसको मतलब क्या हो यह बने, यदि हाम रो ब्रैकेट मा, बी भार्व, बी बनेको बी बनेको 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 बनेक और नोट भरबोनों को त्योस सेंटेस्स लाही निगेटिउम सेंटेस निगेटिम माझने हम क्या ने हो प्रजेंट परषेक्ट सोपर्योगी अबहर नोखδα सिह। आधरवायज परजेंट परफेट परफेट, कॉंटूनियस इसको मतलब जूके होईने ंस अथवा 4 ृ समय लागде को वाक्ये चा ृ द्ध वाऊं इद विटा को रामा breathes यो note मां breathes क्लियर चा इडिूस्त, He be得heel since last week अब यहागेश केषा since ृ केषा लास्टे विटिबूस समाई हो since plus समाई सहाँ वहने हाम ंस की वहरे Dud वाईले हमगें सम आई सा, सिंस सम फार सम भने हमी कि अरे डिविता वएप ये टेंस बनाऊने हमने उने कुरा गरे शो उता present perfect और present perfect continuous present perfect कोती वला प्रियोगर नियो यदी वाक्यमा बी भर्ब शा हाब भर्ब शा या निगेटी बनाओ दी शो यहां केसे बी भर्ब बी भर्ब वनी कुन टेंस माँ बन शा हो इसको निशे एंसर के बन शा हो he has been ill since last week next I not see her for several months इसमा की जे फोर शा several months के हो time हो समय ले बोद गराऊं शा अनि इसमा कुंटेंस को प्रेव बन शा हो इस sentence लाइम के बनाओ शा negative not like बने के बनाओ शा negative बनाओ पड़ शा अनि के उन्सा present perfect present perfect negative के बनाओ शा अनि शो से एंसा I haven't seen her for several months next I work in this school since 2070 इसमा के since सा समाई शा अब प्रेकेर बत्र के शा बी भर्ब शा शा ना have भर्ब शा शा नेगेटिव शेंटेशो होई ना होई ना बने since प्रेव समाई लाइगो शा बने कुंटेंस को प्रेव उन्सा होब present perfect continuous को अनिसको शेंटेशर के माँचा I have been working in this school since 2070-2070 क्लियर सा फिरी present perfect प्रियोक अरुकुंठाव माँचा के माँचा to denote recent past action which have result in the present to denote recent past action which have result in the present इसको माँचा कुने काम past माँचा गोरी सके चा या कुने घटना घटी सके को चा तो इसको result present माँचा बर्तमान माँचा पनी के सा बाकी सा प्रूफ बाकी सा तेती बला के गरने present perfect को प्रियोक गर्णू पर्दा सा फोर एक्जाम्पल को लागे she caught her finger it is bleeding now एक जनाल के गरे सा एक जना को finger कटे को सा तरह अहले पनी के होदे सा के होदे सा रगत बागी रेको सा एक जनाल कोटने काम पास्टमा बाएको सा कोटने काम पास्टमा बाएको सा तरह अहले पनी प्रूफ शा के प्रूफ शा bleeding वही रेको सा अने इस तो sentence ले कुंटेंस में लेकन पर सा present perfect माँचा अने अनसर क्या होदे सा she has caught her finger it is bleeding now ठीक्सा अब हामी present perfect continuous प्रूफ को बारे मां हामी शल्फल करने चाऊं यसले के कर चाबने for an action which began at some time in the past and is still continuing कुने action चाहें past आने शुरूब हाई को थियो तरह अहले पनी के होदे सा त्यों काम जारे नहीं शा इस तो आवस्ता माँ के गरने हामी present perfect continuous को प्रियोग गरनों पर दे सा अवग present perfect continuous को प्रियोग गरनों शा क्या मनचे if there is all the all this all plus parts of day in the sentences क्या मनचे दी all the को प्रियोग गरनों चा अथ्वा all this चा अथ्वा all plus parts of day कुने parts of day चा त्यों तो आवस्ता माँ के गरने हामी ले के गरनों पर चा present perfect continuous को प्रियोग गरनों पर चा अवस्ता माँ अथ्वा all this चा थ्वा all चा अवस्ता अवस्ता अथ्वा आमी जेन्डर रों मा बंदा खेरे कुने टाइम चा त्यों वाला के गरने हामी present perfect continuous को प्रियोग गरने हो जोस्ता है इत रेन अल दिस मॉर्णी इत रेन अल दिस मॉर्णी नहीं के छा अल दिस त्यास वजी के छा या समाई चा और इस हो शेन्सार क्यों चा हो, it has been raining all this morning next, Rita dance all this afternoon हो, Rita has been dancing all this afternoon किना बने, all this plus, यहां के छा, पर्स अब डे अथ्वा, समाई छा next, फिर अरको, कुन ठामों present perfect condition होना सक्षा क्यों इट आउकर्स विद, 4 plus time plus 9, अथवा, all plus present time यहां फोर लागे के सबाग मां, तेसमा समाई पनी छा, र 9 को पनी प्रियोग हो छा 4 पनी उन पड़ छा, कुने time पनी उन पड़ छा, 9 पनी उन पड़ छा अथवा, all सा, यहां कुने present time सा गनी के गरने हमी present perfect कुन ठामों पर शामिले for example, I teach in this school for 10 years now यहां के जब 4 पनी सा, समाई पनी सा, 9 पनी लागे को सा इस्तो अश्ताम कुन ठामों ठामों पर गरने हो 4 I have been teaching in this school for 10 years now के लियर सा next she has been telephoning me all this morning she has been telephoning me all this morning के लियर सा, all this class के लियर सा, morning नेको present time सा तियो भरी के उन ठामों ठामों के गरने साक्षा चला है present perfect continuous time मां में लियर सा, के लियर सा यहां सामां आवा की exercise है नुच्छा के उन्छा supply the correct form of the words even in the brackets role of drive back is since his childhood वसको छैन्सर के उन्छा के उन्छा, ना किचा since, पलस सामाय चा since, पलस सामाय चा बाने भर्षा हमले हेर्वूपर से bracket मां के उन्छा ड्राइब छा इसम तो आप गी भर्ब छाए ना हाप भर्ब पनी छाए ना निगेटिव पनी ऊए ना त्यों बरे कुण त्यों त्यों प्रजेंट परफेक्ट को अनि येसको से इनसर क्या हुँँँँचा रॉल्फ हाज बिन ट्राइब Lub here कि आप भर्ब सा निगेटिव बनाओगे अनि प्रड़ेंट परफेक्ट माइब परजेंट परफेक्ट परींगे पले प्रफेक्ट मां से मां से इसलों ब्रेंग फाल terme They live here since they got married येसमा पनी केशा Since they got married तियो पनी क्यों समाईने हो जुन देदेगे बी हे गरे को शा अ येसमा कुण के शोप्रेग होंचा हो येसमा केशा बी भर्ब शा है भर्ब शा निगेटिब बनावन पर शा बनावन पर देन अनि क्या होंचा They have been living here since they got married Next We already have our breakfast येसमा कुण टेन सा प्रेग होंचा हो येसमा के लागे कुछा clear सा Next She teach in the same school for 7 years येसमा के लागे क्या होंचा अनिसमा के लागे होंचा येसमा के लागे होंचा हो present perfect continuous कि नवने ये बी भर्ब शेना ये बर्ब शेना निगेटिब सेंटेंस होईना She has been teaching in the same school for 7 years Next We not finish our work yet येसमा के लागे होंचा हो We have not finished our work yet किना बने येट लागे होंचा येट लागे होँचा येसमा के लागे होंचा present perfect He take extra class since last years येसमा के लागे होंचा हो He has been taking extra class since last week किना बने Since plus समाई ये बर्ब शेना है बर्ब शेना है बर्ब शेना होई के लागे होंचा present perfect continuous के लिए अगे होंचा Nobody write to me since my word day येसमा कुन होंचा हो Since plus समाई ये sentence ये राइट बर्ब शेना ये sentence नाही में निगेटिव सेंटेंस हो तियो भरी के उन्सा पर्जेंट पॉफट नेक्स दे बी तो इंगलेंड इसको सेंशर के उन्सा हो दे हब बीन तो इंगलेंड आज को लाग यहती कहें थेंक्यू प्रिस लाइक और सब्सक्राइब मैं वीडियो थेंक्यू झाल झाल